Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and the your vet. तो गाइस आज की वीडियो का जो टॉपिक होने वाला है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आपसे आशा करता हूं आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखेंगे और ऑब्जर्व करेंगे जिन जिन पॉइंट्स के बारे में आज हम चर्चा करेंगे हमारी वीडियो के अंदर। तो गाइस सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूँ कोई Chronic Kidney Disease जो डॉग्स के अंदर होती है, जिसे हम canine kidney disease भी बोल देते हैं, वो क्या होती है। देखिए गाइस जो किडनी होती है सभी एनिमल्स के अंदर सेम होती है, जो ह्यूमन बींग्स होते हैं उनके अंदर भी सेम ही होती है। तो गाइस किडनी का एक बेसिक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम बेसिक यूनिट बोल देते हैं, नेफ्रॉन्स बोलते हैं। तो गाइस अगर नेफ्रॉन की अमाउंट काफ़ी ज़्यादा कम हो जा रही है या वो डिस्ट्रॉय होना स्टार्ट हो गए हैं या उनकी बिल्कुल ही अमाउंट में भी और उनकी क्वांटिटी में भी बिल्कुल ही कम चली गई है, यानी उनका जो बेसिक लेवल है बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब हो चुका है, तब हमारे डॉग की kidney disease होने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो गाइस बेसिकली जो किडनी का जो फंक्शन होता है वो होता है गाइस फिल्ट्रेशन का। अगर वही फिल्ट्रेशन ही नहीं होगा तो आपके जो डॉग की किडनी काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट हो जाएगी। तो आप समझ जाना कि मेरा जो डॉग है अगर उसकी डेथ भी हुई है तो किडनी की डिजीज़ से ऐसे डेथ हो सकती है। तो गाइस अब मैं आपको कुछ कारण के बारे में बताऊंगा कि जो kidney disease आपके डॉग के अंदर करवा देते हैं, जिसे हम Chronic Kidney Disease बोलते हैं। तो गाइस सबसे पहला जो रीज़न है यानी गाइस कैलकुलाई ऑब्स्ट्रक्शन, पहला रीज़न है कैलकुलाई ऑब्स्ट्रक्शन गाइस, जिसे आप बेसिकली पथरी भी बोल देते हो, यानी कीटोन बॉडी फॉर्मेशन बोल देते हैं हम। तो गाइस अगर उसकी डेवलपमेंट हो जा रही है जिसकी वजह से ऑब्स्ट्रक्शन प्रोड्यूस हो गया है आपके डॉग की किडनी के अंदर, तब ये डिजीज़ हो सकती है। तो गाइस आगे हम बात करते हैं फैमिलियल एक रीनल डिजीज़ होती है। फैमिलियल का मतलब गाइस अगर उसकी फैमिलीज़ में किसी किसी को है, यानी फैमिली के अंदर किसी को प्रॉब्लम हो रही है ये किडनी की, तब ये ट्रांसमिट भी हो सकती है, यानी एक हेरिडिटरी ट्रेट के अंदर हम आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, हम मान सकते हैं। तो गाइस आगे हम चलते हैं, कोई भी अगर इन्फेक्शन हो गया है किडनी के अंदर तब ये डिजीज़ काफ़ी ज़्यादा बेसिकली सीन हुई है। अगर गाइस कोई भी इंजरी हो गई है, यानी कोई एक्सटर्नल इंजरी हुई है या वास्कुलर इंजरी हुई है, तब ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आपके डॉग के अंदर डेवलप होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो गाइस अब हम बात करते हैं बेसिक जो सिम्टम की, यानी आप घर रहते जो ऑब्जर्व कर सकते हैं, जो बाहर से आप चेक कर सकते हैं कि मेरे डॉग को kidney disease तो नहीं है। तो गाइस सबसे पहले जो मैं आपको बताता हूँ पॉलीयूरिया एक टर्म आती है गाइस। अब ये पॉलीयूरिया क्या होता है, देखिए गाइस अगर वो मैक्सिमम अमाउंट में यूरिनेशन कर रहा है तब हम उसको पॉलीयूरिया बोलते हैं। यानी गाइस उसने अभी यूरिनेट किया, फिर दो सेकंड बाद फिर यूरिनेशन कर रहा है, तो गाइस ये एक पॉलीयूरिया की कंडीशन है, ये एक सिम्टम है सबसे पहला। तो गाइस अगर हम दूसरे सिम्टम की बात करें तो गाइस न्यूट्रिशनल जो क्वांटिटी होती है, जो एबिलिटी होती है बॉडी के अंदर, बिल्कुल ही डाउन चली जाएगी, यानी वो बहुत ही दुबला पतला होना स्टार्ट हो जाएगा और गाइस खाना नहीं खाएगा, यानी लॉस ऑफ एपेटाइट हो जाएगी। और गाइस डिहाइड्रेशन एक टर्म है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टर्म है, डिहाइड्रेशन होना स्टार्ट हो जाएगा आपके डॉग की बॉडी के अंदर। तो गाइस ये भी एक बेसिकली रीज़न है। और गाइस एक इसका जो मेन रीज़न अगर मैं बताऊं, एक वोमिटिंग तो करेगा। देखिए गाइस इससे आप घबराना मत कि वोमिटिंग तो बेसिकली कर ही देता है डॉग, कोई भी अगर गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल अपसेट भी हुआ है तो। बट गाइज अगर वॉमिटिंग वो गैप में कर रहा है, लाइक दैट गैप, अगर वो मान लो पंद्रह पंद्रह मिनट का गैप भी दे रहा है वॉमिटिंग में, तब आप समझ लेना कि ऐसा कोई कंडीशन हो सकती है जो किडनी से रिलेटेड है। तो गाइस आगे हम चलते हैं, जो रिड्यूस एपेटाइट मैंने आपको बताया था, यानी उसे बिल्कुल ही भूख नहीं लगेगी। और गाइस वेरिएशन आएगी यूरिनेशन में, यानी अगर वो यूरिनेट अभी कर रहा है, एकदम उसने स्टॉप कर दिया यूरिनेशन, लेकिन वो जब यूरिनेट करना स्टार्ट हो जाएगा तो काफ़ी ज़्यादा वो काफ़ी ज़्यादा यूरिनेट करेगा, यानी पेशाब की जो मात्रा है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगी। और गाइस डिहाइड्रेशन जैसे मैंने बताया, यानी पानी की डेफिशिएंसी हो रही है तो डिहाइड्रेशन एक सिम्टम है, जैसा कि मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ। अब गाइस एक जो मेन जो सिम्टम आता है, जो बॉडी का जो वेट है, यानी जो एक लेथर्जिक कंडीशन है वो डेवलप होनी स्टार्ट हो जाएगी आपके डॉग के अंदर। बिल्कुल ही दुबला पतला सुस्त पड़ा रहेगा, यानी स्टिफी लेमनेस आ जाएगी, वो चल भी नहीं पाएगा, बिकॉज उसकी बॉडी के अंदर कुछ जान ही नहीं बची है तो वो कैसे चल पाएगा। तो गाइस अब हम बात करते हैं ओरल अल्सरेशन की। आपको गाइस डायग्नोज करना है घर रहते कि उसके जो माउथ के अंदर अल्सर डेवलप तो नहीं हो गया है। ये एक इनडायरेक्टली इफेक्ट करता है आपके जो डॉग की kidney disease के अंदर। आपको इतना डीपली जानने की जरूरत नहीं है, मैं बेसिकली आपको बता रहा हूँ। तो गाइस अब हम बात करते हैं एनीमिया की। एक गाइस अब एक एनीमिया एक ऐसा सिम्टम है जो दूसरी डिजीज़ के अंदर भी देखा गया है। बट गाइस अगर मैं आपको बताऊं एनीमिक एक अगर आपका जो डॉग है यानी उसके अंदर ब्लड की अगर कमी है तो आपको ये ज़रूर ध्यान देना चाहिए कि कई कुछ रीज़न हो सकता है कि आपके जो डॉग की रीनल डिजीज़ से रिलेटेड ही ये एनीमिक कंडीशन ना डेवलप हुई हो। तो अब गाइस आगे हम सिम्टम की बात करते हैं। जो बेसिक सिम्टम आता है, एक डाइजेस्टिबिलिटी जो पावर होती है, यानी उसको अगर उसने मान लो कुछ खा भी लिया है लेकिन उसे वो डाइजेस्ट नहीं कर पा रहा, यानी उसको डेफिकेशन ही इतना हो रहा है, यानी वो काफ़ी ज़्यादा स्टूल भी दे रहा है, लेकिन गाइस स्टूल का जो इसमें मैं आपको बताता हूँ, जो ये स्टूल देगा ना, इसके अंदर ब्लड तो आएगा। अब गाइस आप ये समझ रहे होगे कि स्टूल के अंदर ब्लड आ रहा है तो कहीं मेरा जो पार्वो से सफ़र तो नहीं कर रहा। देखिए गाइस इसके अंदर जो ब्लड आता है उसका जो कलर होता है बहुत ही ज़्यादा डार्क होता है, बट गाइस पार्वो के अंदर जो ब्लड आता है उसके, उसके अंदर जो ब्लड का जो कलर होता है वो डार्क रेड होता है, लेकिन इसके अंदर आपको ब्लैकिश दिखेगा, यानी थोड़ा ब्लैक बिल्कुल ही डार्क आपको शो होने, होना स्टार्ट हो जाएगा ब्लड का कलर। अब गाइस बात करते हैं, अब गाइस जैसे आपको मैंने बताया कि जो ब्लड का कलर है काफ़ी ज़्यादा डार्क हो रहा है, तो गाइस इस इस सिचुएशन को हम क्या बोलते हैं, तो गाइस एक टर्म आती है मेलिना, इसको हम मेलिना नाम की एक कंडीशन से डिनोट करते हैं। तो गाइस आगे हम बढ़ते हैं, एक हेलिटोसिस नाम की एक कंडीशन आती है। अब गाइस ये हेलिटोसिस क्या है, देखिए गाइस बेसिकली एक ऑप्टिकल या एक आप एक टॉपिकल एक सिम्टम आप मैं आपको बताता हूँ, आपको डायग्नोज कैसे करना है इसे हेलिटोसिस को। इसमें क्या होता है गाइस, एक पुअर स्मेल या जिसे आप पुअर ब्रीदिंग बोलते हो, या एक बैड स्मेल स्टार्ट हो जाएगी आपके डॉग के माउथ से आनी स्टार्ट हो जाए। आपको अच्छे से इसको डायग्नोज कर लेना है और ऑब्जर्व कर लेना है कि कहीं ये जो सिम्टम जो डॉक्टर साहब हमें बता रहे हैं कि रीनल kidney disease से तो नहीं रिलेटेड रिलेट खा रहे हैं। तब गाइस हमने कुछ सिम्टम्स के बारे में आपको बता दिया है। तो गाइस अब हम आपको कुछ ट्रीटमेंट के बारे में बताएंगे, फिर उसके बाद हम आपको प्रिवेंशन की तरफ लेके जाएंगे। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ गाइस ट्रीटमेंट। देखिए गाइस इसका दो टाइप से हम होती है, जो ये जो डिजीज़ होती है, जो kidney disease, ये दो टाइप की होती है।
या तो वो एक्यूट हो या वो क्रॉनिक हो। देखिए गाइस, जो एक्यूट अगर है आपके जो डॉग के अंदर जो किडनी जो डिजीज़ हुई है, अगर वो एक्यूट कंडीशन में है, तब गाइस उसको हम हमारा जो डायग्नोस करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। आपको जब आप अपने वेट के पास लेके जाओगे तो उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्टी हो जाएगी, वो अच्छे से डायग्नोज नहीं कर पाएंगे और वो नॉर्मल मेडिकेशन आपको प्रोवाइड कर देंगे जिससे थोड़ी बहुत राहत मिल जाएगी। बट गाइस वो कंडीशन ठीक नहीं होने वाली, बिकॉज वो किडनी से जुड़ी हुई है और किडनी में इतना डिस्ट्रप्शन हो चुका है जिनकी वजह से काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है आपके डॉग की बॉडी के अंदर अच्छे से डाइजेस्ट नहीं हो रहा, फिल्ट्रेशन नहीं हो रहा, जो ग्लोमेरुलर जो फिल्ट्रेशन रेट है वो अच्छे से काम नहीं कर पा रही है। तो गाइस इसका जैसे ही आप अपने वेट के पास लेके जाते हो ट्रीटमेंट करवाने, तो गाइस जो चार स्टेजेस के आपको मैं बताता हूँ, तो गाइस चार स्टेजेस आती हैं। तो गाइस इसकी पहली स्टेज के अंदर बिल्कुल ही नेग्लेजिड नेगलेक्ट अमाउंट में हम उसको डायग्नोज नहीं ही कर सकते, यानी कुछ भी ऐसा पॉइंट हमें नहीं नज़र आएगा कि हम जिससे डायग्नोज कर सकें। तो गाइस जो दूसरा पॉइंट आता है उसके अंदर भी हम डायग्नोज नहीं कर पाते। बट गाइज अगर जब थर्ड स्टेज आती है तब उसमें हम 20 से 40% डायग्नोज करने के एबल होते हैं, हम अच्छे से डायग्नोज कर सकते हैं with the help of test, यानी टेस्ट की जो रिपोर्ट्स आती हैं उनकी हेल्प से हम अच्छे से डायग्नोज कर सकते हैं। तो गाइज जो फोर्थ जो स्टेज आती है वो क्रॉनिक स्टेज होती है और इतनी ही ज़्यादा सीरियस कंडीशन डेवलप हो जाती है। जो मैंने आपको मेलिना बताया था, एक हेलिटोसिस बताया था, ये कॉमन सिम्टम उस फोर्थ स्टेज के अंदर दिखने स्टार्ट हो जाते हैं। और गाइज 70 से 80% मात्रा में हम क्रॉनिक सिचुएशन के अंदर ही उसको डायग्नोज करते हैं। तो गाइस इसका अगर मैं बेसिकली आपको बताऊं तो गाइस आपके डॉग को अगर किडनी की डिजीज़ है तो उसको बचाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है अगर वो क्रॉनिक सिचुएशन में है तो। अगर एक्यूट में है तो कुछ हद तक हम ट्रीटमेंट दे के उसे बचा सकते हैं, बट अगर वो क्रॉनिक सिचुएशन में चला गया है तब उसको बचाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। तो गाइस ये बात हो चुकी है हमारी ट्रीटमेंट की। अब हम आपको लेके लेके चलते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रिवेंशन के बारे में। तो गाइस गर्मियों के दिन स्टार्ट हो गए हैं, तो वैसे तो सर्दियों के दिन अभी गए हैं, बट गाइस हमारी एक टर्म मैंने आपको बताई थी सिम्टम में, डिहाइड्रेशन। तो गाइस आपको अपने डॉग को डिहाइड्रेशन से बचाना है, आपको एक्सेस अमाउंट में वाटर अपने डॉग को पिलाना है। और गाइस आप ओ आर एस का सोल्यूशन भी देते रहिए। मैं तो आपको यही सजेस्ट करूंगा, मैंने जो डिहाइड्रेशन के जो और भी जो वॉमिटिंग वगैरह या जो लूज मोशन वगैरह के ऊपर जो वीडियो बताई है उनके अंदर भी आपको काफ़ी ज़्यादा बताया है ओ आर एस की कितनी अहमियत होती है आपके डॉग की बॉडी के लिए। तो गाइस एक जो आपको एक बात और ज़रूर ध्यान देनी है, देखिए गाइस हर साल आपको दो बार, मिनिमम दो बार आपको टेस्ट करवाना है। कौन से टेस्ट करवाने हैं वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए गाइस जब रीनल जो डिजीज़ होती है तो बेसिकली इसके अंदर ब्लड प्रेशर बढ़ने के या घटने के चांसेस हो जाते हैं, तो आपको बीपी भी अच्छे से चेक करवाना है अपने डॉग की बॉडी के अंदर। एक आता है यूरिनोलाइसिस, यानी यूरिन का आपको यूरिन की मात्रा चेक करवानी है, जो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट होती है वो चेक करवानी है कि नॉर्मल काम कर रही है नहीं कर रही, आपका वेट करेगा ये। और गाइस एक आती है, यानी हम बात करते हैं के ई टी, तो गाइस के ई टी भी एक टेस्ट है, आपको ये भी करवाना है, यानी किडनी से ही रिलेटेड ये टेस्ट होता है।
आपका जो वेट है वही आपको करके देगा और उस रिपोर्ट के बिहाफ पे वो कुछ आपको ट्रीटमेंट भी प्रोवाइड कर सकता है। बट गाइज इस अगर आपका जो डॉग है क्रॉनिक कंडीशन गेन कर चुका है तो उस सिचुएशन में आपको डॉग को बचाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। अब गाइज मैं आपको बात करता हूँ एक एज फैक्टर के बारे में। आपको एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान देना है, अगर आपका डॉग पाँच साल की एज क्रॉस कर चुका है तो उनके अंदर मैक्सिमम चांसेस होते हैं कि रीनल डिजीज़ या kidney disease हो रही हो, बिकॉज छोटे जो पपीज़ होते हैं उनके अंदर इतना नहीं होता। तो गाइस मिक्चुरेशन वगैरह जो होता है छोटे पपीज़ में नॉर्मल हो जाता है, लेकिन अगर kidney disease है तो उसके अंदर जो मिक्चुरेशन यानी जो यूरिन की एबिलिटी होती है इतनी मात्रा में बढ़ जाएगी कि आप खुद ही परेशान हो जाओगे और अच्छे से ही पहले ही आप ऑब्जर्व कर लोगे। और गाइस अगर आपने हमारी इस वीडियो को देखा है तो आप खुद ही घर रहते डायग्नोज कर सकते हो और अपने डॉग को इन एक्यूट स्टेज में अपने डॉग को अपने वेट के पास ले जा सकते हो और उसकी जान को आप बचा सकते हो। तो गाइज़ आशा करता हूँ आज की जो वीडियो हमने बनाई है अब कुछ आपके लिए कुछ इन्फॉर्मेटिव हुई होगी। तो guys thank you so much for watching this and please do like subscribe and comment. Thank you so much guys. अगर आप गाइज आपको मुझसे बात करनी है, मुझसे कंसल्ट करना है, तब आप हमारी जो Instagram आईडी है या हमारा टेलीग्राम पे भी चैनल है the pet vision के नाम से, आप वहाँ पे हमें मैसेजेस कर सकते हैं, हमारे चैनल से वहाँ भी जुड़ सकते हैं। और गाइज़ आपको कंसल्ट किया जाएगा, अच्छे से अच्छा बताया जाएगा। और गाइज़ ये बिल्कुल ही निःशुल्क रहेगा आपके लिए, इसके लिए कुछ भी पैसा नहीं लिया जाएगा आपसे, बिल्कुल ही आपके लिए फ्री होगा। तो गाइस आपके जो डॉग की जान बचाना हमारा धर्म ही नहीं हमारा कर्तव्य भी है। तो गाइस हमेशा से ही हम जो भी आपको वीडियो दिखाते हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। और गाइस ऐसी जो वीडियो है, जो एक हाई लेवल की जो वीडियो होती है, हम आपको दिखाने की कोशिश करते हैं और आपको उन बीमारियों के बारे में अवगत कराते हैं जो जानलेवा बीमारी होती है और काफ़ी ज़्यादा जो डेडली डिजीज़ होती है। So guys thank you so much for watching this and please do like subscribe and thank you so much. जय हिंद, जय भारत।